Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं United India Insurance Company Limited, जिसे कि हम uiic भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। उनके द्वारा असिस्टेंट पोस्ट निकाली गई है, मींस असिस्टेंट एक पोस्ट का नाम है, वो पोस्ट निकाली गई है, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। तो आज की जो वीडियो रहने वाली है इसमें आपको इस पोस्ट के रिगार्डिंग पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी, तो इसे आप ध्यान से समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं कि ये United India Insurance Company Limited है क्या। देखिए, जो United India Insurance Company Limited है ना, ये एक leading public sector general insurance company है जो कि होली ओन्ड है by government of India. Simple शब्दों में समझ लीजिए कि ये एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है जो कि पूर्ण रूप से सरकारी कंपनी है, यानी कि यहाँ पर जो ये पोस्ट निकाली गई है ये सरकारी पोस्ट हो गई एक प्रकार से। तो सबसे पहले बात करेंगे कि name of the post. Post का नाम है असिस्टेंट, और जो पोस्ट निकाली गई है ना वो 300 पोस्ट निकाली गई हैं, तो अच्छी खासी मात्रा में ये पोस्टें हैं, तो इनके लिए आप प्रिपेयर कर सकते हैं। अब देखिए बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की, जो अभी हमने बात कर ली, United India Insurance Company Limited है और ये एक leading public sector general insurance company है which is wholly owned by government of India. Next हम बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो देखिए, इस टेस्ट को देने के लिए आप किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने चाहिए, तो आप इजीली ये टेस्ट जो है वो दे सकते हैं। साथ ही साथ इसके लिए एक और रिक्वायरमेंट है कि आपको रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग की नॉलेज होनी चाहिए, पर कहाँ की, जो भी रीजनल लैंग्वेज है ना, जिस भी स्टेट से आप अप्लाई करेंगे उस स्टेट की जो रीजनल लैंग्वेज होगी उसको आपको पढ़ना, लिखना और बोलना आना चाहिए। तो ये भी ग्रेजुएशन के साथ में रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट है एज लिमिट। तो देखिए एज लिमिट इसमें है 21 साल से लेकर 30 साल एज ऑन थर्टीथ नवंबर 2023, यानी कि 21 से 30 वर्ष के जो लोग हैं वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, तो आप इजीली इस पे अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की अगर हम बात करें तो ये है 37,000 पर मंथ, यानी कि 37,000 पर मंथ होगी ये इनिशियल स्टेज में इन मेट्रो सिटीज, और साथ में अलाउंस भी होंगे, वो डिपेंड करेंगे कि कौन सी जगह पर आपकी जो है वो पोस्टिंग हुई है। तो इस तरह से देखा जाए तो सैलरी भी अच्छी खासी है स्टार्टिंग में। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे नेक्स्ट हम बात करेंगे रजिस्ट्रेशन डेट्स की। तो देखिए ये जो वैकेंसीज हैं ये 16 दिसंबर 2023 से इसकी जो ऑनलाइन रजिस्टर रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुकी है, और जो लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए वो है 6 जनवरी 2024। तो यानी कि 16 दिसंबर से लेकर 6 जनवरी 2024 तक का आपके पास टाइम है कि आप अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए।
और जो आपका डाउनलोड ऑफ कॉल लेटर है ना, वो जब भी आपकी एग्जामिनेशन डेट आएगी उससे 10 दिन पहले आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और मोस्टली जो टेंटेटिव डेट है ना ऑनलाइन एग्जाम की, वो फरवरी में हो सकती है। मतलब जो मंथ ऑफ फेब रहेगा ना, वहां पर इसके जो मोस्टली चांसेस हैं कि फरवरी में ये एग्जाम आपका हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर की। तो देखिए इसमें फीस स्ट्रक्चर का क्या है कि जो हम कह सकते हैं जनरल कैटेगरी है, है ना, उनके लिए जो फीस है वो है थाउजेंड रुपीज प्लस जीएसटी। तो यहाँ पर जैसे दिया गया है कि all applicants other than SC, ST, PWBD, permanent employees of the company, तो उनके लिए है थाउजेंड प्लस जीएसटी। और जो रिजर्व कैटेगरी आ गई है जिसमें SC, ST in person of the benchmark disability मतलब PWBD and permanent employees of the company, उनके लिए ये जो फीस है वो है 250 प्लस जीएसटी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इस एग्जाम का सिलेबस क्या रहने वाला है। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो एग्जाम होगा ना, ये आपका दो घंटे का होगा, यानी कि 120 मिनट का ड्यूरेशन रहेगी इस टेस्ट की। पैटर्न इसका होगा ऑब्जेक्टिव, मींस एमसीक्यू पैटर्न में ये आपको एग्जाम आएगा। और अब ये देखते हैं कि इसमें जो कंटेंट्स आएंगे या सिलेबस होगा वो क्या होगा। तो देखिए जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है टेस्ट ऑफ रीजनिंग, यानी कि रीजनिंग के क्वेश्चंस आएंगे, 40 क्वेश्चंस होंगे और 50 नंबर के होंगे। Then test of English language, यानी कि जो इंग्लिश में लैंग्वेज पार्ट रहता है ना, ग्रामर पार्ट जिसे हम कहते हैं, उसके भी 40 क्वेश्चंस आएंगे, वो भी 50 नंबर के होंगे। Then test of numerical ability, numerical ability के भी 40 ही क्वेश्चन है, 50 नंबर के हैं। Test of general knowledge and general awareness, इसके भी आपके जो क्वेश्चंस हैं वो 40 हैं जो कि 50 नंबर के होंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो फोर्थ पॉइंट है ना, जहां पर दिया गया है test of general knowledge and general awareness, इसमें मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है ना वो जनरल अवेयरनेस के बारे में होंगे और ज्यादा जो ये कवर करेंगे ना वो फाइनेंशियल और इंश्योरेंस सेक्टर से ये कवर करेंगे, तो उन पर आप खास ध्यान देंगे। और फिफ्थ पॉइंट पे दिया गया है कंप्यूटर नॉलेज, तो आपको जो कंप्यूटर का भी इसमें जानकारी होनी चाहिए क्योंकि कंप्यूटर से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आएंगे, 40 क्वेश्चंस होंगे, अगेन वो भी 50 नंबर के। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पांच आपको टॉपिक्स दिए गए हैं सभी इक्वली डिवाइड किए गए हैं, मतलब इक्वली सभी में से क्वेश्चंस आएंगे। तो टोटल जो मार्क्स बन रहे हैं वो कितने बन रहे हैं, 250, यानी कि जो आपका ये टेस्ट होगा ये 250 यानी कि 250 मार्क्स का होगा। पर टाइम का आपने ध्यान देना है क्योंकि जो टाइम है वो 120 मिनट का है और जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ना वो आपको 200 आ रहे हैं।
तो इसमें क्या रहेगा कि आपको एक क्वेश्चन में ना एक मिनट से भी कम समय का आ, मिलेगा, टाइम मिलेगा, है ना। तो इसलिए आपको ध्यान देना पड़ेगा, प्रैक्टिस अपनी थोड़ी तेज करनी पड़ेगी। और एक खास बात याद रखना है कि नेगेटिव मार्किंग भी होगी। अगर आपने चार क्वेश्चन गलत कर दिए तो आपका जो एक क्वेश्चन सही है ना उसके भी मार्क्स कट जाएंगे। पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहने वाली है, तो ध्यान से आपने इस, इस टेस्ट को करना है। अब बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो देखिए जो सिलेक्शन प्रोसीजर है ना, इसमें क्या है कि पहले तो आपको ये ऑब्जेक्टिव एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा जिसका अभी हमने सिलेबस किया है ना, और उस टेस्ट को क्लियर करने के बाद आपको एक और टेस्ट होगा, उसका नाम है रीजनल लैंग्वेज टेस्ट, जिसे कि हम आरएलटी भी कहते हैं। अब ये जो रीजनल लैंग्वेज टेस्ट है ना, इसके बाद ही, इसका रिजल्ट आने के बाद ही फाइनल सिलेक्शन होगी। तो आपको एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि एक तो आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट हो गया और दूसरा जो हो गया वो क्या हो गया, आरएलटी हो गया। तो इसके बाद ही आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी। और फाइनल सिलेक्शन हो जाने के बाद रहेगा प्रोबेशन पीरियड जो है छह मंथ का। तो छह महीने का प्रोबेशन पीरियड होगा और उसके बाद हो जाएंगे आप रेगुलर। और ये पूरी की पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो यहाँ पे दी गई है www.uiic.co.in। तो डिटेल जानकारी आप यहाँ पे जाके ले सकते हैं। प्लस जो आपने एग्जाम अप्लाई करना है वो भी आप इसी साइट पे जाके इजीली कर सकते हैं। Thanks for watching the video and best of luck.